ऑस्ट्रेलिया के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर Glenn Maxwell ने क्रिकेट से कुछ समय के लिए ब्रेक ले लिया है। श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले दो मुकाबलों में उतरने वाले Glenn Maxwell कुछ समय तक क्रिकेट से दूर रहेंगे। दिमागी तौर पर अस्वस्थ Glenn Maxwell ने क्रिकेट से दूर रहने का फैसला किया है। श्रीलंका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी मैच में सिर्फ 22 गेंदों में 50 ठोकने वाले Glenn Maxwell ने दूसरे मुकाबले में बल्लेबाजी नहीं की थी, क्योंकि डेविड वार्नर और स्टीव स्मिथ ने अर्धशतक ठोककर लो स्कोरिंग मैच को जिता दिया था। हालांकि अब वे तीसरे टी ट्वेंटी मैच का हिस्सा नहीं होंगे। मैक्सवेल की जगह तीसरे और आखिरी टी ट्वेंटी मैच के लिए डॉर्सी शॉर्ट को टीम में शामिल किया गया है। साल 2019 में आईपीएल से दूर रहने वाले 31 वर्षीय Glenn Maxwell ने मानसिक स्वास्थ्य के संबंध में कुछ कठिनाइयों का अनुभव किया है। इसकी पुष्टि कंगारू टीम के फिजियोलॉजिस्ट ने भी की है। डॉक्टर माइकल ने ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड द्वारा जारी प्रेस नोट में कहा है कि Glenn Maxwell ने अपने दिमागी स्वास्थ्य के संबंध में कुछ कठिनाइयों का सामना किया है। नतीजों के आधार पर वे क्रिकेट से ब्रेक ले रहे हैं। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया सीए ने अपने बयान में कहा है कि Glenn Maxwell के क्रिकेट से ब्रेक लेने वाले फैसले का समर्थन करते हैं। टीम के फिजियो ने बताया है कि Glenn Maxwell ने अपनी इस समस्या को सपोर्ट स्टाफ को बताया है और अभी ने निर्णय किया है कि क्रिकेट से दूर रहेंगे। उधर नेशनल टीम के एग्जीक्यूटिव जनरल मैनेजर ने कहा है कि खिलाड़ियों और सपोर्ट स्टाफ के लिए जो अच्छा होगा वो किया जाएगा। Glenn Maxwell को हमारा पूरा सपोर्ट है।